राज्यसभा से निलंबित आठ सांसदों का मुद्दा गर्माता जा रहा है। अब इन सांसदों के समर्थन में नेशनल कांग्रेस पार्टी यानी NCP के अध्यक्ष शरद पवार आ गए हैं। शरद पवार ने आठों सांसदों के समर्थन में एक दिन का उपवास रखने को कहा है। NCP चीफ ने कहा है, सदस्यों को अपने विचार सामने रखने के लिए निलंबित किया गया है। मैं उनके समर्थन में एक दिन का उपवास रख रहा हूं। दरअसल रविवार को भारी हंगामे के बीच राज्यसभा में कृषि बिल के दो विधेयक पास हो गए, जबकि बीजेपी के पास राज्यसभा में समर्थन नहीं है, उसके बावजूद ये बिल पास हुआ है। एक तरफ बीजेपी इन विधेयक को कृषि के पक्ष में बता रही है, तो वहीं विपक्ष इसे किसान विरोधी बिल बता रहे हैं, जिसके चलते सदन में भारी हंगामा हुआ। विपक्ष के सांसदों ने रूल बुक के पर्चे तक फाड़ डाले, तो वहीं सभापति का माइक भी तोड़ डाला, जिसके बाद सदन ने सांसदों के खिलाफ कार्रवाई की और आठ राज्यसभा सांसदों को सदन से निलंबित कर दिया। अब इन आठों सांसदों ने संसद परिसर में गांधी प्रतिमा के सामने धरना देकर अपना विरोध दर्ज कराया है। ये बीती रात सदन के बाहर ही रहे, लेकिन अब उन्होंने धरना वापस ले लिया है। बता दें, जिन सांसदों पर कार्रवाई हुई है उनमें तृणमूल कांग्रेस के डेरेक ओब्रायन, आप पार्टी के संजय सिंह, कांग्रेस के रिपुन बोरा, कांग्रेस के ही नासिर हुसैन, सीपीएम के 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 रागेश, सीपीएम के ही ए करीम, कांग्रेस के राजीव सातव और तृणमूल कांग्रेस के डोला सेन शामिल हैं। हालांकि इस बीच संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी का कहना है कि अगर सांसद माफी मांग लेते हैं तो उनका सस्पेंशन वापस हो सकता है। Bureau report, Punjab Kesari group, Delhi.